दूस्तो आज इस वुडियो में बताने वालें Axis Bank Credit Card EMI कैसे करें Axis Bank Credit Card EMI Convert Process के बारे में जिससे अगर आपने Axis Bank Credit Card से कोई transaction किया है payment किया है और दूस्तो जो आपने transaction किया है Axis Bank Credit Card से अगर आप उसे EMI करना चाहते है EMI में convert करना चाहते है या पिर अगर आपका Axis Bank Credit Card का बील जेनरेट हो गया है और दूस्तो बील का जो amount है काफी बड़ा है आप उसे EMI में convert करना चाहते है तो कैसे आप Axis Bank Credit Card का बील को EMI में convert कर सकते है आज इस वुडियो में आपको बताने वालें आपकी पास Axis Bank का कोई भी credit card हो सभी credit card का बील को आप EMI में convert कर सकते है काफी लोग जो गलती कर देते हैं जिस वज़े से वहाँ पर extra charges लग जाता है तो ये गलती आपको नहीं करना है इस वुडियो को आपको पूरा देखना है इस वुडियो में आपको step by step दिखाने वालें How to convert Axis Bank Credit Card बील इन्टू EMI तो वीडियो को पूरा देखिएगा वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब रुकर लीजिएगा तो दोस्तो एकसिस वैंक credit card बील को EMI में convert करने के लिए आपको क्या करना है Axis Mobile App को आप पेन करना है Axis Mobile App को आप Play Store से डाउनलोड करेंगे First time दूस्तो आपको इसमें register करना होता है register कैसे करते है मैंने वीडियो बनाया उस वीडियो को देख सकते है वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा यहाँ पर हमारा Axis Mobile App में पहले से register है तो यहाँ पर हम M Pen डाल करके login कर लेते है आप यहाँ पर आपकी पास दो तरग का interface आ सकता है अगर आपका Axis Bank में सिर्फ credit card होगा तो इस तरग का interface आईगा लेकिन अगर आपका Axis Bank में एकाउंट के साथ में credit card होगा तो इस तरग का interface आईगा अगर आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ रहा है तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दूस्तों यह पर आप देखेंगे एक option मिलेगा credit cards का इसकी पर click करेंगे अब जैसे इसकी पर click करेंगे तो दूस्तों यह पर कुछ second का process होगा आपको wait करना है तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके पास access bank का जीतने भी credit card होगा सभी credit card यहाँ पर 100 करेंगा दूस्तों आपने जीस access bank credit card से पैसे खर्च किया है आपको जीस credit card को EMI में convert करना है उस credit card की उपर click करना है जैसे दूस्तों जो हमारा flip card access bank credit card है इससे मैंने एक transaction किया था जिसको दूस्तों मुझे EMI में convert करना है तो हम flip card access bank credit card की उपर click करेंगे अब यहाँ पर total out outstanding amount show करेगा और आपके credit card में कितना limit available है यहाँ पर show करेगा नीचे scroll करेंगे अब दूस्तों गर आप access bank credit card का bill को EMI में convert करना चाते तो इसके लिए यहाँ पर दो तरका scenario है आपको इस video को पूरा देखना है अब दूस्तों यहाँ पर नीचे scroll करेंगे तो यहाँ पर देख सकने एक option मिलेगा convert to EMI का दूस्तों आपने इस credit card से जितना भी transaction किया होगा सभी transaction history यहाँ पर आपको show करेगा आपको दूस्तों जिस transaction को EMI में convert करना है उस transaction के उपर click कर देना है अगर आपको सभी transaction को EMI में convert करना है तो यहाँ पर आप select all करेंगे अगर दूस्तों आप single transaction को EMI में convert करना चाहरे है तो दूस्तों यहाँ पर आपका जो amount है कम से कम 2500 का होना चाहिए तभी यहाँ पर आप जो EMI में convert कर पाएंगे आप यहाँ पर convert to EMI वाले option की पर click करेंगे उसके बदूस्तों यहाँ पर देख सकते है आपको 10 year select करना है कि आप कितने महीने का EMI बनाना चाहते है जैसे 6 महीने का 9 महीने का 12 महीने का तो जैसे मुझे 12 महीने का EMI बनाना है तो यहाँ पर देख सकते है मुझे कितना हर महीने EMI payment करना होगा यहाँ पर 100 करेगा rate of interest देख सकते है पर मन्त कितना लगेगा 100 करेगा कितने महीने का EMI बना रहे है यहाँ पर 100 करेगा one time एक processing fee लगता है जो कि यहाँ पर 100 करेगा और इस पर 18% का GST अलग से लगेगा यहाँ पर देख सकते हैं आपका EMI amount 100 करेगा आपको हर महीने इतना amount payment करना होगा तो सब कुछ यह करने के बाद इसका terms condition को accept करना है उसकी बाद convert to EMI वाले option की पर click करेंगे फिर दूस्तों यहाँ पर आपको M pin डालना है जो आपका Axis Mobile App का M pin है जैसे यहाँ पर आप M pin डालेंगे आपका Axis Bank Credit Card का Bill जो है EMI में convert हो जाएगा जिससे आपका Bill EMI में convert होगा तो दूस्तों यहाँ पर देखेंगे आपका Total Outstanding Amount जो है कम हो जाएगा जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर EMI convert करने के लिए दो सिनेरियो है तो पहला सिनेरियो दूस्तों अगर आपका Credit Card का Bill जेनरेट हो गया होगा अस्टेटमेंट जेनरेट हो गया होगा और अगर आपने Total Amount Due को EMI में convert किया होगा Total Amount Due का मतलब कि इस स्टेटमेंट के अंदर जितना भी आपने Transaction किया है सभी Transaction को अगर आपने EMI में convert किया है तो दूस्तों यहाँ पर आपको कम से कम Minimum Due Payment कर दीना है और Payment आपको जे डिव डेट से पहले करना है लेकिन दूस्तों जो आपका Statement जनरेट हुआ है उसके अंदर अगर Multiple Transaction है जिसमें से अगर आप एक Single Transaction को EMI में convert किये तो अभी आपको कितना Amount Payment करना होगा इसके लिए दूस्तों आपको अलग से Calculation करना पड़ीगा इसके लिए आप Access Bank Customer Care से बात कर सकते है ताकि दूस्तों आपका कोई भी Charges वेकरा ना लागेगा आप दूस्तों जो Next Statement Generate होगा उसमें दूस्तों आपका Bill आईगा उसी में जो भी EMI का Amount है वह दूस्तों उस Bill में जो एड होके आएगा फिर दूस्तों आप जिस तरह से Credit Card का Payment करते है Due Date से पहले Total Amount Due उस तरह से आपको Payment करते जाना है लेकिन अगर आपका Credit Card का Statement Generate नहीं हुआ होगा तो दूस्तों जो अभी कुछ दिनों में आपका Statement Generate होगा उसी Bill में EMI Aid होके आजाएगा फिर दूस्तों यहां पर आपको Total Amount Due सो करेगा आपको यहां पर Payment कर दीना है Minimum Due आपको Payment नहीं करना है नहीं तो आपका Charges लग जाएगा और Payment आपको जो डिव डेट से पहले कर दीना है वैसे Credit Card Bill Payment करने के लिए आप दूस्तों Credit App का यूज़ कर सकते है वहाँ पर आपको Cash App मिलता है Credit App का लिंक आपको Description में मिल जाएगा तो दूस्तों इस तरीके साब Access Bank Credit Card का Bill को EMI में Convert कर सकते है वीडियो को Like कीजिए, Share कीजिएगा चैनल को Subscribe रुका लिजिएगा मिलते आप से किसी एक Credit Card वीडियो में